हाट एटक का इलाज क्या होना चाहिए वह इक पर समय लेते हैं देखें हाट अदर ब्लॉकिस था ब्लॉकिस बस्ट नहीं है यह था था अब ट्रीटमेंट किते देर में होना चाहिए हम लोग बोलते हैं एक गंटा उसको बोलते हैं गोल्डन आवर एक ईंदर वह ट्रीट को अगर गला दिया सकता है गंटा और इसको गलादिया जाएं तो वह हाट आट ए体क का एरिया जो मुदा किया जासकता एक एरिया लॉस्त हो जांता है उसको बचाना बहुत मुस्किल हो जाता है तो एक गंटे के अंदर हॉंस्पिटल में चले जाएं और हॉंस्पिटल कुछ इंजेक्शन दे के वो क्लॉट को गला दे या प्राइमरी अंज्योप्लास्टी इसको बुलते हैं उसी वक्त वो तार गुसा के उसको खोल दे तो ये काम हो सकता है पर उसके पहले हार्ट के पेशिंट क्या करें पहला काम है उसको पैनिक करने की कोई जरूरत नहीं है उसको कोसिस करना चाहिए नियरे स्टांस्पिल में पहुँचे और उस बकत उनको एक ही चीज़ करना चाहिए अगर उनका ब्लड पेशर सही है तो एक एस् जीब के नीचे रखा जा सकता है, तो आप अगर बोलते हैं, तो मैं हॉस्पिटल के बगल वाले बिल्डिंग में मकाल में लेता हूँ, मैं बोला जैसे ही हार अट अटाक होगा अंदर भुष जाओ, मैं बोला तब एक काम करो, अब हॉस्पिटल के बेट के में ही ले लो और और अटाक करो, और अच्छा है, आइस्यू में एड्मिट हो जाओ, और अटाक करना, और उससे भी अच्छा है, कि हार अटाक होने ही मत दो, तो आदमी बोलते हैं, हार अटाक ना हो, उसके लिए क्या करना है, उसके लिए आपको खाने पीने में कंट्रोल रखना नन-वेजिटेरियन फूड नहीं खाना है, उनमें होता है कोलेस्टोल और ट्राइगलिसाइड, ड्राइफ फूट्स नहीं खाना, दूद में से मलाई निकल लेना, यह तो खाने के तरब से फूट्स और वेजटेबल जादा खाना है, हर दिन 35 मिनिट वाक करें, कोलेस्टो कोई इसमें कॉस्ट नहीं होता है, तो हर्ट इटेक को रोक सकता है, तो हर्ट इटेक रोकने की बात सोचिए, हर्ट इटेक हो जाए, उस बकत क्या करना है, वो पीछे की बात है, हर्ट इटेक होई नहीं, तो सबसे अच्छा बता है.